राधे राधे एवरीवन, हमारे चैनल mypacificwall में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, मकर संक्रांति आने वाली है। मकर संक्रांति को स्नान और दान का दिन माना जाता है। कहा जाता है कि इस दिन किया हुआ दान हमें सौ गुना फल देता है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सौ सेरे के विषय में। मकर संक्रांति से सौ सेरे का नियम कैसे उठाया जाता है, यानी कि मकर संक्रांति से हम सौ सेरे का नियम कैसे लेते हैं, सौ सेरे में हम क्या-क्या चीजें दान करते हैं, कैसे दान करते हैं, क्या चीजें नहीं दान करते हैं, तथा सौ सेरे में हम एक किलो सोना और एक किलो चांदी कैसे दान कर सकते हैं। इन सभी के बारे में आज की वीडियो में मैंने बहुत ही डिटेल में बताया है। आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि सौ सेरे क्या होता है। देखिए, सौ सेरे में सौ चीजें दान करनी होती हैं। सौ चीजें अलग-अलग तरह की होती हैं जो हम दान करते हैं और हर एक चीज की मात्रा एक किलो होना जरूरी होता है, यानी कि सौ चीजें सौ किलो की मात्रा में हमें दान करनी होती हैं। सौ सेरे में हम कोई भी चीज जो भी हम अपने जीवन में, यानी कि जो भी हम अपने दैनिक कार्यों में यूज करते हैं, वो किसी भी चीज का हम दान कर सकते हैं। कुछ चीजें ऐसी हैं जिनका दान नहीं किया जाता है, वो मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगी कि हमें सौ सेरे में क्या-क्या दान नहीं करना होता है। वैसे जो जो चीजें हम अपने रोजमर्रा की जिंदगी में इस्तेमाल करते हैं वही सब चीजें हम सौ सेरे में दान करते हैं। तो देखिए, अब हम देख लेते हैं कि सौ सेरे का नियम हम कैसे उठाते हैं, यानी कि मकर संक्रांति से सौ सेरे का नियम कैसे लिया जाता है। मकर संक्रांति के दिन सुबह सुबह स्नान आदि करने के बाद सौ सेरे का नियम उठाया जाता है। तो उसके लिए देखिए, आप मूंग चावल की खिचड़ी ले सकते हैं, रेवड़ी ले सकते हैं। यहाँ पर आप रेवड़ी और मूंगफली ले सकते हैं, या आपके घर में अगर चूरमा बनाया जाता है तो आप चूरमा भी ले सकते हैं। लेकिन जो भी चीज हमें लेनी है वो एक किलो लेनी है। जैसे मैंने यहाँ पर रेवड़ी ली है तो ये आप एक किलो ले लें। उसके साथ ही अगर आप चूरमा ले रहे हैं तो वो भी आपको एक किलो लेना है। खिचड़ी जो आपने ली है वो भी आपको एक किलो लेनी है। यानी कि जो भी चीज आप दान करेंगे वो एक किलो जरूर होनी चाहिए। उसके साथ ही हम दक्षिणा जरूर रखेंगे। तो देखिए, जो मैंने ये खिचड़ी और रेवड़ी ली है इनके ऊपर मैं दक्षिणा रखूंगी। इसके बाद हमें इनको मिनस देना है। तो मिनसने के लिए हम क्या करेंगे, जो भी सूट या साड़ी आपने पहनी है उसका पल्लू हम हाथ में लेंगे, थोड़ा सा जल डालेंगे और इस तरह से वार के हम चुचकार लेंगे। इस तरह से हम इनको मिनस देंगे। मिनसने के बाद हम ये किसी को भी दान दे देंगे। इसके साथ ही देखिए, हम और क्या-क्या दान दे सकते हैं। तो जो भी चीजें हम अपनी रोजमर्रा की लाइफ में इस्तेमाल करते हैं वो चीजें दे देंगे। जैसे हम एक किलो चाय की पत्ती दे सकते हैं, उसके साथ ही हम चावल दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने चावल ले लिए हैं, हम एक किलो चावल दे सकते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया, जो भी चीज़ आप दान करेंगे वो एक किलो होनी चाहिए। इसके साथ ही देखिए आप दाल ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक किलो दाल ले ली है। साथ ही आप तिल ले सकते हैं। तिल का दान सकरात के दिन बहुत शुभ माना जाता है। तो यहाँ पर मैंने एक किलो सफ़ेद तिल ले लिए हैं। इसके साथ ही मैंने चने की दाल ले ली है और साथ में ही हम लोग मूंग की दाल ले लेंगे। तो ये मैंने धुली हुई मूंग की दाल ली है। आप छिलके वाली मूंग की दाल अलग से भी ले सकते हैं। इसके साथ ही मैंने उड़द की दाल ले ली है। इस तरह से आप पाँच छह तरह की दाल ले सकते हैं। तो ये आपके पाँच छह किलो दान हो जाएगा। आप हरा साग ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने जैसे सरसों ले ली है तो आप एक किलो सरसों ले लीजिए, एक किलो आप बथुआ ले सकते हैं, पालक ले सकते हैं। ये सभी चीज़ें आप अलग अलग लेंगे तो अलग अलग काउंट होगी और सबको अगर मिक्स करके और हरा साग एक किलो लेंगे तो उसे हम एक किलो काउंट करेंगे। साथ ही आप कपड़े धोने का डिटर्जेंट पाउडर ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने सर्फ एक्सेल लिया है, आप यहाँ पर टाइड भी ले सकते हैं, फेना भी ले सकते हैं, जो भी आपको मिल जाए आप वो डिटर्जेंट पाउडर ले लीजिए। इसके साथ साथ मैंने यहाँ पर सूजी ली है। तो देखिए जो मैंने सूजी के पैकेट लिए हैं ना, ये 500 500 ग्राम की है। यहाँ पर लिखा हुआ है 500 ग्राम। तो आप एक बार देख लीजिएगा कि जो चीज़ आपने लिखी है वो कितने ग्राम की है, यानी कि उसकी मात्रा कितनी है, क्योंकि हमें एक किलो ज़रूर लेना है, इसलिए मैंने दो पैकेट ले लिए हैं ये। इसके साथ ही देखिए मैंने बेसन ले लिया है तो बेसन भी क्योंकि ये एक जो पैकेट है ये 500 ग्राम का है, इसलिए मैंने यहाँ पर दो पैकेट ले लिए हैं ताकि ये एक किलो हो जाए। तो यहाँ पर मैंने एक किलो बेसन ले लिया है। इसके साथ ही मैंने एक किलो भुने हुए चने ले लिए हैं। साथ ही मैंने यहाँ पर ये एक किलो देसी खांड ली है। इसके साथ साथ हम बूरा भी ले सकते हैं। और इसके साथ ही देखिए मीठे में मैंने यहाँ पर चीनी ले ली है। तो जो चीज़ें हम किचन में अपनी में इस्तेमाल करते हैं वो चीज़ें हम सभी ले लेंगे। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर एक किलो मैक्रोनी ली है। आप एक किलो मैगी भी ले सकते हैं, आप एक किलो पास्ता ले सकते हैं, या जो भी नूडल्स आप इस्तेमाल करते हैं अपने घर में वो भी आप दान कर सकते हैं। इसके साथ ही देखिए हमें मसाले भी लेने होते हैं तो यहाँ पर मैंने एक किलो जीरा लिया है। आप एक किलो धनिया भी ले सकते हैं, साथ में एक किलो अजवाइन भी दान दे सकते हैं और उसके साथ ही आप सौंफ आप ले सकते हैं। और उसके साथ ही देखिए मैंने यहाँ पर हल्दी ले ली है तो एक किलो आप हल्दी दान कर सकते हैं, एक किलो मिर्च दान कर सकते हैं। इसके साथ साथ हमें नमक ज़रूर लेना है, एक किलो आप नमक ज़रूर ले लें। नमक हम सभी की ज़रूरत होती है तो नमक आपको ज़रूर दान करना है। इसके साथ ही देखिए आप गुड़ ले सकते हैं, आप गज्जक ले सकते हैं, तिल की जो मिठाइयाँ आती हैं वो ले सकते हैं, कोई भी मिठाई ले सकते हैं, लड्डू ले सकते हैं। ये जो गोंद बनता है जिससे गोंद के लड्डू बनते हैं, ये वाला गोंद आप एक किलो ले सकते हैं।
या जैसे जलेबी, लड्डू, पेड़े, बर्फ़ी, कोई भी मिठाई जो भी खाने की चीज़ें होती है वो ले सकते हैं। इसके साथ ही देखिए मैंने यहाँ पर दाल की मंगोड़ी ले ली है और साथ साथ हमें मेवे का दान ज़रूर करना होता है, यानी ड्राई फ्रूट ज़रूर दान करने होते हैं। तो ड्राई फ्रूट में मैंने यहाँ पर एक किलो काजू ले लिए हैं। साथ ही हम यहाँ पर एक किलो बादाम ले लेंगे तो यहाँ पर मैंने बादाम ले लिए हैं। आप इसके साथ साथ अखरोट ले सकते हैं, पिस्ता ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक किलो किशमिश ली है तो देखिए यहाँ पर हम लोग एक किलो किशमिश ले लेंगे। अगर आप इतना नहीं कर सकते हैं तो कोई बात नहीं है, आप ये सब चीज़ें मिक्स करके एक किलो ले लीजिए, यानी थोड़े से हम इसमें से काजू ले लेंगे, थोड़े से बादाम ले लेंगे, थोड़ी सी किशमिश ले लेंगे। इस तरह से एक किलो हम मेवे लेंगे और उनको दान कर देंगे। साथ ही हम यहाँ पर एक किलो दूध दान कर सकते हैं, दही दान कर सकते हैं, लस्सी दान कर सकते हैं। तो एक एक किलो आप ये चीज़ें भी दान कर दीजिए। फल फ्रूट ले सकते हैं तो जैसे मैंने यहाँ पर संतरे लिए हैं, सेब, केला, अनार, कोई भी फल हो आप एक किलो ले लीजिए, कोई भी सब्ज़ी ले सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर आलू ले लिए हैं, मटर ले ली है, हरा साग मैंने आपको दिखाया था, हरा साग ले लिया है, आप टमाटर ले सकते हैं, भिंडी ले सकते हैं। इसके साथ ही देखिए हम सौ सेरे में साबुन दान कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर कपड़े धोने का साबुन ले लिया है, लेकिन आप इसके पीछे एक बार ज़रूर देख लेना कि इसका वेट कितना है, हमें एक किलो ज़रूर ले लेना है। आप इसको तुलवा के लें जब भी लें। इसके साथ आप कपड़े धोने के साबुन के साथ साथ बर्तन धोने का साबुन भी ले सकते हैं। और वही जब कि मैंने आपको बताया कि आप एक बार तुलवा ज़रूर लेना, एक किलो होना चाहिए। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर नहाने का साबुन ले लिया है तो आप एक किलो नहाने का साबुन दान कर सकते हैं। साथ में ही हमें घी तेल का दान ज़रूर करना है। तो देखिए आप देसी घी का दान कर सकते हैं, सरसों के तेल का दान कर सकते हैं, तिल के तेल का दान कर सकते हैं। सुहाग के सामान का भी दान कर सकते हैं। इसके साथ देखिए, अगर आप चूड़ियों का दान करना चाहते हैं तो अकेले चूड़ियों को भी आप इस तरह से चूड़ियाँ ले लीजिए एक एक दर्जन के पैकेट जो आते हैं और उनको एक किलो तुलवा कर उनको दान कर सकते हैं। या आप टोटल जो सुहाग का सामान है, वो किसी भी पिटारी में या किसी भी बॉक्स में लेकर उसको आप एक किलो तुलवा के उसे दान कर सकते हैं। इसके साथ ही देखिए, बर्तन का दान करना बहुत शुभ माना जाता है तो आप बर्तन ज़रूर दान कर दीजिए। आप तांबे के बर्तन दान कर सकते हैं, एक किलो पीतल के बर्तन दान कर सकते हैं, एक किलो स्टील के बर्तन दान कर सकते हैं। तो देखिए, इस तरह से आप स्टील के बर्तन ले लीजिए, डब्बे ले लीजिए, गिलास ले लीजिए, कटोरी वगैरह ले लीजिए और तुलवा के दान कर दीजिए। अगर आप अलग अलग सारी चीज़ें दान नहीं कर सकते हैं तो आप पीतल, तांबा, स्टील के इकट्ठे एक एक दो दो बर्तन ले लीजिए। उन सभी को आप एक किलो की मात्रा में तुलवा लीजिए और एक किलो दान कर दीजिए। तो आपके बर्तन दान हो जाएँगे, प्लस आपकी सारी धातुएँ भी दान हो जाएँगी। उसके साथ ही आप नोटबुक दान कर सकते हैं और देखिए इसके नोटबुक के साथ साथ आप धार्मिक पुस्तकें भी दान कर सकते हैं। इसके साथ ही गर्म कपड़ों का दान बहुत शुभ माना जाता है। मकर संक्रांति को गर्म कपड़े ज़रूर दान किए जाते हैं। तो देखिए आप कंबल ले सकते हैं, शॉल ले सकते हैं और इस तरह से आप कंबल, शॉल इस तरह के गर्म कपड़े लेकर उन्हें एक किलो की मात्रा में तुलवा लीजिए और फिर उनको दान कर दीजिए।
तो इन्हें हम तुलवा लेंगे और उसके बाद हम इनको दान कर देंगे। इसके साथ ही आप जो नॉर्मल कपड़े होते हैं ठंडे कपड़े जिनको हम बोलते हैं तो आप ये साड़ी, सूट ये ले सकते हैं और इनको अलग से एक किलो दान करा सकते हैं। या फिर आप ऐसा कर सकते हैं कि सभी कपड़ों को मिक्स कर लीजिए। जैसे हमने यहाँ पर साड़ी भी ले ली है, शॉल ले लिया है और आप कंबल भी ले सकते हैं साथ में। इसके साथ साथ आप दूसरे कपड़े भी ले सकते हैं, जैसे पैंट शर्ट का जोड़ा होता है या आप अगर सूट पहनते हैं तो आप सूट रख लीजिए और इन सब कपड़ों को आप एक किलो की मात्रा में तुलवा के वो आप दान कर सकते हैं। कपड़ों का दान करना बहुत ज़रूरी होता है तो आप जब भी सौ सेरे दें, कपड़ों का दान ज़रूर करें। और फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बताया, जब भी आप दान करेंगे, सौ सेरे में जो भी चीज़ दान की जाती है, उसको मिनस के दान किया जाता है। मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि हम मिनसते कैसे हैं। अब इसके बाद देखिए कि हमें एक किलो सोना और एक किलो चांदी कैसे दान करना है। तो सोना चांदी दान करने के लिए हम चावल ले लेंगे और चने की दाल ले लेंगे। यहाँ पर हमने पहले भी चने की दाल और चावल को दान किया था। तो देखिए जो चने की दाल का एक किलो का पैकेट हमने दान किया था ना, वो तो चने की दाल के रूप में दान किया था और ये एक किलो अब हम सोने के रूप में दान करेंगे। इसी तरह से जो हमने पहले चावल दान किए थे, वो हमने चावल के रूप में दान किए थे और अब जो एक कटोरी में जो मैंने ये चावल लिए हैं, ये हम चांदी के रूप में दान करेंगे। तो देखिए, हमें ये कटोरी में जो मैंने लिए हैं, ये भी हमें एक एक किलो ही लेने हैं। तो यहाँ पर मैंने एक किलो चावल और एक किलो चने की दाल ले ली है। अब हम क्या करेंगे, हम कोई भी सोने की चीज़ लेंगे जो कि हमें चने की दाल में रखनी है। सोने की चीज़ आप कोई भी ले सकते हैं, आप छोटी सी नोज़ पिन ले सकते हैं या इयरिंग ले सकते हैं, जैसी भी आपकी श्रद्धा और सामर्थ्य हो उस हिसाब से आप ले लीजिए। मैंने देखिए यहाँ पर ये नोज़ पिन ली है सोने की। अब इस नोज़ पिन को हम दाल में रख देंगे, तो हमें सीधे दाल में नहीं रखना है, नहीं तो ये गुम हो जाएगी। आप इसको किसी भी पैकेट में रख लें पहले और उसके बाद पैकेट में इस तरह से रखने के बाद आप इसको दाल में इस तरह से रख दीजिए। तो ये हमारा एक किलो सोना हो जाएगा। इस तरह से हम एक किलो सोने का दान करते हैं। अब इसी तरह से हमें चावल में चांदी का दान करना है। तो देखिए चांदी दान करने के लिए या तो आप बिछिए ले लीजिए, इस तरह के बिछिए चांदी के आते हैं वो आप रख दीजिए, या आप छल्ला ले सकते हैं चांदी का। अगर आपका सामर्थ्य है, आप पायल दान करना चाहते हैं तो चांदी की पायल ले सकते हैं और इस तरह से हम ये चावल में रख देंगे। तो ये हमारी एक किलो चांदी हो जाएगी। अब अगर आप सिर्फ बिछुए रखेंगे तो वो भी काफी रहेगा, तो आप कोई भी चांदी की चीज इसमें रख सकते हैं। इसके बाद देखिए अब हम क्या करेंगे, इसमें हमें दक्षिणा तो रखनी ही है, जैसा कि मैंने आपको बताया है, जो भी चीज आप दान करेंगे आप दक्षिणा जरूर रखेंगे।
और उसके बाद हम इसको मिनस देंगे। तो देखिए मिनसने के लिए हम क्या करेंगे, अपने हाथ में अपना पल्लू लेंगे, थोड़ा सा जल लेंगे, दो बार इस तरह से फिराएँगे और उसके बाद हम चुचकार के इसको दान दे देंगे। इस तरह से हमें सौ सेरे का दान देना होता है। अब देखिए, अगर आप चार चीजें दान में दे रहे हैं और ये चारों चीजें आप एक ही जने को दे रहे हैं तो हमें एक जगह ही दक्षिणा रखनी है, मिनस देना है और ये हम दान कर देंगे एक जने को ही। लेकिन अगर ये चारों चीजें आप अलग-अलग जनों को दान दे रहे हैं तो आपको सभी चीजों पर अलग-अलग दक्षिणा रखनी होगी। भले ही आप दो रुपए दक्षिणा के रखें, लेकिन आपको सभी पर अलग-अलग दक्षिणा रखनी होगी, फिर इनको मिनस के आपको दान देना होगा। तो इस तरह से हम सौ सेरे का दान देते हैं। फ्रेंड्स, वैसे तो सौ सेरे का नियम एक साल में पूरा करना होता है, यानी कि जो सौ सेरे हम उठाते हैं उसे एक साल में पूरा कर देना होता है। इस सकरात से अगर आप सौ सेरे उठा रहे हैं तो अगली सकरात तक आपको ये सौ सेरे पूरे करने होते हैं। इसलिए आप हर महीने जब आप सकरात को सौ सेरे उठाएँगे उसके बाद, जैसे सकरात पे आपने पांच या सात चीजें जितनी भी देनी है उतनी दे दी है, उसके बाद आप हर महीने पांच चीजें, सात चीजें या दस ग्यारह चीजें जितनी भी आपसे हो सके उतनी आप दान दे दीजिए। इस तरह से हर महीने दान देंगे तो आपका सोसेरा एक साल में बहुत आसानी से पूरा हो जाएगा। इसके साथ ही अगर किसी कारणवश आप एक साल में सोसेरे दान नहीं कर पाते हैं, यानी कि आपके सोसेरे पूरे नहीं हो पाते हैं एक साल में, तो कोई बात नहीं, आप दो साल में या पांच साल में भी सौ सेरे का नियम पूरा कर सकते हैं। तो इस तरह से हम सौ सेरे का नियम लेते हैं। फ्रेंड्स, सौ सेरे के नियम में क्या-क्या चीजें हमें दान नहीं करनी चाहिए, अब हम एक बार ये चीजें भी देख लेते हैं। तो देखिए, जब हम सौ सेरे का दान करते हैं ना, तो उसमें हम कभी भी प्याज, लहसुन, अंडे, मांस, शराब, इन चीजों का दान नहीं करते हैं। हमें उन्हीं चीजों का दान करना है जो हम अपने शुद्ध सात्विक जीवन में इस्तेमाल करते हैं। और जब भी आप दान करेंगे ना, तो जो पैकेट्स आप लेते हैं, पैकेट में जो चीजें आती हैं उसमें आप ग्रीन डॉट देख लेना, रेड डॉट नहीं लगा होना चाहिए, ग्रीन डॉट होना चाहिए, उसी चीज को आप दान करना। I hope कि सौ सेरे के विषय में आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, लेकिन अगर फिर भी आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।